तो आज हम लोग अक्षा 10 के प्रश्ना वली 8 दस मलब 1 प्रश्न संक्याद 4 को सॉल्ब करेंगे यदि 15 कोट A बड़ाबर 8 हो तो साइन A और सेक A कामान ग्याद करें तो हम लोग सवाल को सॉल्ब करते हैं हल दिया गया है दिया गया है 15 कोट A बड़ाबर 8 यहाँ पर 15 और कोट A के बीच इंटू का यानि गुना का सम्मंध है तो हम इस पंदरों को उस साइड करेंगे तो इधर आएगा तो 8 भागा 15 हमें पता है कोट A का फ्रमुला B by P होता है मतलब B का वेल्यू 8 और P का वेल्यू 15 तो हम लोग यहाँ मान हैंगे माना B बड़ाबर 8 के और P बड़ाबर 15 के हमें क्या चिस का जुरूरी पड़ेगा H का क्यूंकि हमें साइने और से के का मान ग्याद करना है तो हम लोग पाइथा गोरस थियोरम से पाइथा गोरस परमय का उप्योग करेंगे प्रमय से H स्क्वाइर बड़ाबर P स्क्वाइर पलस B स्क्वाइर होता है ह स्क्वाइर बड़ाबर P स्क्वाइर का मान 8 के का All स्क्वाइर और B का विल्यू 15 के का स्क्वाइर 8 का 64 के स्क्वाइर 15 का 225 के स्क्वाइर ये दुनों को पलस करेंगे तो 289 K square H square H square H बढ़ावर हो जाएगा रूट अंदर 289 K square इसको जब हम बाहर करेंगे तो 17 K square मतलब H का value 17 K की आगया square है तो बाहर आगा तो के होगा हमें पूछ रहा है sin A का मान तो sin A बढ़ावर होता है P by H P का value यहां से 15 K है और H का value हम लोगों ने 17 के निकाला के के कट गया तो 15 by 17 और 6 A का value हमें पता है H by B होता है H का value 17 K और B का value 8 K तो 17 by 17 by 8 यही था सवाल हुआ तो गया है